नमस्ते दोस्तों, मैं अंबुज और आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ। मैं बात करने जा रहा हूँ कुछ आजकल के जो लिबरल गैंग एक्टिव हुए हैं उन्हीं में से एक थे, मतलब कह सकते हैं हैं अभी भी, लेकिन अभी बाज़ार से गायब हैं। जी हाँ, नाम है स्वामी अग्निवेश। अग्निवेश नामक एक वामपंथी जो कि आज समाज ज्वाइन करता है और देखते ही देखते प्रतिनिधि सभा में फूट डालकर एक गुट पर कब्जा करता है। वह सामाजिक कार्यकर्ता का दिखावा करते हुए हर जगह हिंदू धर्म पर चोट करता है और हिंदू धर्म के खिलाफ व्याख्यान भी देता है। अग्निवेश उसके बाद जो है अपना अगला कदम जो बढ़ाता है उसमें एक एनजीओ स्थापित करता है अपना, बचपन बचाओ के नाम से। जी हाँ, बचपन बचाओ। और उन्हीं के एक शागिर्द हैं कैलाश सत्यार्थी, जो कि नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित हैं और कुछ पुस्तक भी लिखे हैं। फिर ये दोनों, जी हाँ, ये दोनों मिलकर अलग-अलग विदेशी पुरस्कार कुछ प्राप्त करते हैं अलग और अलग-अलग विदेशी मंचों पर भारत के खिलाफ भाषणबाजी भी करते हैं। फिर इन दोनों के जो कार्यक्रम हैं और कारनामे, इस पे नज़र पड़ता है चीन का, और इन्हें एक तरह से दलाल कहिए। जी हाँ, और चीन इनको दलाली के रूप में करोड़ों रुपया देता है, करोड़ों रुपया। और चीन भारत में कालीन यानी आजकल जो है एक कारपेट का बिजनेस कर रहा है। आप लोग मॉल वगैरह में देखते होंगे। और यहाँ जो है अपने uttar pradesh में भी ये बनता था, जगह है एक bhadohi, और वहाँ का जो है कालीन विश्वविख्यात था। यहाँ से एक्सपोर्ट होके विदेशों में बहुत जगह पे जाता था और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी। लेकिन पूर्वी uttar pradesh के भदोही में जो कालीन उद्योग के लिए पूरे विश्व में प्रख्यात था और भदोही के कालीन बेहद अच्छे और सस्ते होते थे, बावजूद इसके चीन अपने कालीन यानी कारपेट को भारत में नहीं बेच पा रहा था, क्योंकि ऑब्वियस है सस्ता और अच्छा होगा तो ज़रूर बिकेंगे और अच्छी कमाई भी होगी।
तो इसके जो अगला चरण में उसने जो चाल चला है, bhadohi में एक दो नहीं बल्कि हजारों कालीन की यूनिट थी जो अपने कालीन को विदेशों में एक्सपोर्ट करती थी। एक ज़माने में भदोही ने ईरान के कालीन इंडस्ट्री को भी टक्कर दिया था, क्योंकि ईरान में भी विश्व प्रसिद्ध जो है कालीन बनते हैं। फिर चीन के ये दलाल, जी हाँ, ये दोनों कैलाश सत्यार्थी और ये जो हैं स्वामी अग्निवेश, दोनों एक फर्जी फिल्म बनाते हैं। जी हाँ, भारत में बैठ के एक फर्जी फिल्म बनाते हैं जिसमें यह दिखाया जाता है कि छोटे-छोटे बच्चों को ज़बरदस्ती पकड़कर भदोही लाया जाता है और उन्हें बंधुआ मजदूर बनाकर उससे दिन रात कालीन बनवाया जा रहा है। उन्होंने अपने दावे में एक फर्जी तर्क यह लगा दिया कि छोटे बच्चों की उंगलियां पतली होती है, जिसके कारण धागों के बीच आसानी से चली जाती है और गांठ बांधने में आसानी रहती है। और उन्होंने कई ऐसे बच्चों के वीडियो बनाए जिसमें बच्चों के उंगलियों में खून जो है बहता हुआ दिखाई दिया, लेकिन वास्तव में वो लाल रंग रंग के उस पर फिल्म बनाया गया और उसे दिखाने के लिए लाल रंग से रंग दिया गया उंगली को। उसके बाद इस फिल्म को लेकर कैलाश सत्यार्थी और अग्निवेश दोनों america और यूरोप के कई देशों में जाते हैं और वहाँ बाकायदा प्रोजेक्टर पर फिल्म को प्रस्तुत किया जाता है, लोगों को दिखाया जाता है। आप लोग भारत के जो हैं बने हुए कालीन को नहीं खरीदिए, क्योंकि भारत में बच्चों से कालीन बनाया जा रहा है और देखिए बच्चों की हालत कितनी ख़राब है। तो आप समझ सकते हैं ये लोग कितने गिरे हुए स्तर के प्राणी हैं। और वह फिल्म देखकर तमाम विदेशी कंपनियां जो भारत से कालीन खरीदती थी, उन्होंने कालीन खरीदना बंद कर दिया। इससे जो परिणाम आया कि भदोही का जो कालीन इंडस्ट्री था, हर यूनिट बंद होना शुरू हो गया। फिर जब भदोही का कालीन उद्योग बर्बाद होने लगा, तब सरकार ने एक और कोशिश की। उन्होंने कालीन को एक ऐसा मार्का, जी हाँ, कालीन में एक मार्का होता है रुगमार्क, रुगमार्क जो है देना शुरू किया, जो इस बात का प्रमाण करता है कि बच्चों ने नहीं बनाया। जैसे डायमंड के लिए एक सर्टिफिकेट होता है कि यह ब्लड डायमंड नहीं है, उसी तरह उन्होंने एक रुगमार्क जो है सर्टिफिकेट, इसी नाम से एक सर्टिफिकेट इशू किया कि रुगमार्क नामक एक सर्टिफिकेट बनाया गया जो इस बात का प्रमाण है कि बच्चों ने इस कालीन को नहीं बनाया है। लेकिन यह लॉबी इतनी तगड़ी है कि अग्निवेश और कैलाश सत्यार्थी के लोग कालीन फैक्ट्रियों में जाते हैं, मालिकों को धमकाते हैं, उन्हें ब्लैकमेल करते हैं, फर्जी मुकदमे और इवेंट बनाते हैं। अखबार मीडिया में ऐसी बहस होती है, बाल श्रम और बचपन बचाओ का जो अंतर्नाद होता है ये लोग शुरू करते हैं अपना। इस तरह bhadohi का कालीन उद्योग पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है। तब इसमें एंट्री होती है चीन की। आज आप भारत के किसी भी मॉल में जाइए, वहाँ आपको मेड इन चाइना कालीन मिलेगा। इसलिए आप लोगों से प्रार्थना है कि अपने हुए, अपने देश में बने हुए कालीन का उपयोग करें। हिंदू राष्ट्रम, जय माँ भारती, धन्यवाद।